We are continuing discussion on biotechnology principles and processes. The section that we are discussing given in your NCERT is 11.1 Principles of Biotechnology. So मुझे उम्मीद है आपने पिछला वीडियो जरूर देखा। इस सेक्शन में दिए हुए तीन की कंसेप्ट्स को मैंने उसमें डिस्कस किया है। इस पर्टिकुलर वीडियो में जो कंक्लूडिंग पार्ट है उसको हम डिस्कस करेंगे, जहां पर आपको आपकी NCERT पायनियरिंग वर्क के बारे में बात कर रही है, दो साइंटिस्ट के बहुत पायनियरिंग वर्क के बारे में बात कर रही है, जिसकी वजह से ये जो साइंस है इसका बर्थ हुआ, एडवेंट हुआ, डेवलप हुआ और फ्लरिश हुआ, और जिसकी वजह से ये सारी चीजें पॉसिबल हुई। सो, अगर हम देखें तो मान लीजिए मैं आपसे ये कहता हूं कि हमें, हमें वो देखना है कि what was the first recombinant DNA molecule that was constructed. पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल कौन सा था जो कंस्ट्रक्ट हुआ। सो, इस काम के लिए मुझे सबसे पहले अब यह समझना होगा कि यह चीज क्या है। What exactly is a recombinant DNA? ये पहला की प्रिंसिपल आ जाएगा। आप देख रहे हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए में मैंने आर जो है वो स्मॉलर, स्मॉल लेटर में लिखा है, it is not capitalised. So इसको आपने क्या कहा, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। सो देखिए रिकॉम्बिनेंट डीएनए एक ऐसा डीएनए मॉलिक्यूल है जो आपने अपनी लैब में जेनेटिक इंजीनियरिंग से बनाया है। सो that means आपने इसको किस में बनाया है, लैब में सिंथेसाइज किया है। So this is synthesized in lab and it is done by technology, genetic engineering से आपने किया है। और ये जो डीएनए है, इस डीएनए के अंदर एक आपने इंसर्ट किया हुआ है foreign DNA. So that means इसके बीच में कुछ इस तरह की सीक्वेंस है जो कि फॉरेन है, जो कि एलियन है, और जिसकी प्रेजेंस इस पर्टिकुलर डीएनए में किसी और तरीके से एक्सप्लेन नहीं होती है सिवाय इस चीज के कि आपने इसको टेक्नोलॉजी से क्रिएट किया है। So this is a recombinant DNA. दोबारा मैं आपसे कह रहा हूं, एक ऐसा डीएनए जिसके अंदर कुछ ऐसी डीएनए की सीक्वेंस पड़ी है जो कि एलियन ऑर्गेनिज्म की है, जिसकी प्रेजेंस वहां पर किसी भी नॉर्मल प्रोसेस से एक्सप्लेन नहीं होती है, और लैब में आपने जेनेटिक इंजीनियरिंग मैनिपुलेशन से इसको सिंथेसाइज या क्रिएट किया है। For example, for example, for example let us say कि हम एक बैक्टीरियल प्लास्मिड ले लेते हैं। सो प्लास्मिड आप पढ़ चुके हैं, हम भी इसको बहुत पढ़ेंगे। बैक्टीरियल प्लास्मिड ले लेते हैं और हम एक काम करते हैं कि ह्यूमन डीएनए का एक सेगमेंट काट के निकाल लेते हैं। सो हम कुछ एंजाइम्स के बारे में पढ़ेंगे जिनकी मदद से हम डीएनए मॉलिक्यूल्स को कट कर सकते हैं। So these, this will be very very interesting. तो आपने ये एक वो डीएनए सीक्वेंस निकाल ली जो ह्यूमन जीनोमिक डीएनए से आपने आइसोलेट की है। अब आपने इसको निक किया और इस पर्टिकुलर प्लास्मिड को आपने खोल दिया। ध्यान दीजिए इसको, इस पर्टिकुलर प्लास्मिड में निक लगा करके इसको आपने ओपन कर दिया, let us say something like this, और इसके अंदर आपने इस वाली जीन को किसी तरह से, इस वाली सीक्वेंस को इंसर्ट कर दिया। अब आप इस प्लास्मिड को, इस प्लास्मिड को आप रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहेंगे। So this is a recombinant DNA. You can easily understand, you can not explain otherwise the presence of human DNA sequence in the bacterial DNA, plasmid DNA. आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। इस चीज को हम क्या कहते हैं? रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहते हैं। और सबसे पहले हम हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में उस साइंटिस्ट को देख रहे हैं जिसने पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल बनाया। अब ध्यान दीजिएगा, बहुत ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। आपकी NCERT एक साइंटिस्ट का नाम नहीं ले रही है जिस पर्टिकुलर साइंटिस्ट के कंट्रीब्यूशन के बिना शायद ये पूरी तरह से पॉसिबल नहीं हो पाता। मैं इसका नाम यहां पर पहले लिख रहा हूं, this scientist is Paul Berg. तो जिस साइंटिस्ट की हम बात कर रहे हैं, इन साइंटिस्ट का नाम है पॉल बर्ग। तो पहले इसके बारे में पढ़ते हैं। पॉल बर्ग ने 1971 में अपना क्लासिकल जीन स्प्लाइसिंग एक्सपेरिमेंट किया। सो इस एक्सपेरिमेंट को आप कहते हैं जीन स्प्लाइसिंग एक्सपेरिमेंट। ये शब्द आपको याद होगा, स्प्लाइसिंग। आप याद कीजिए यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन, जहां पर पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन किया था आपने एच एन आर एन ए में, और आपने इंट्रॉन्स को हटा के एक्सॉन्स को आपस में जोड़ दिया था, और इस चीज को आपने कहा था कि आपने क्या किया है, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल स्प्लाइसिंग की है। So I hope this is absolutely clear. This is the gene splicing experiment by Paul Berg we are talking about. So Paul Berg ने क्या किया, उन्होंने एक वायरस लिया, इस वायरस का नाम है लैम्डा वायरस, और इसका जो डीएनए है वो सर्कुलर है। सो, इस तरह का सर्कुलर डीएनए मॉलिक्यूल है। एक और, एक और वायरस लिया, इसको एस वी फोर्टी कहते हैं, सिमियन वायरस फोर्टी। सिमियन से आपको पता चला कि इसका नेचुरल होस्ट एक मंकी है, इसका भी सर्कुलर डीएनए है। हम आगे, जैसा मैंने आपको बताया, एंजाइम की बात करेंगे जिसकी मदद से आप डीएनए को कट कर सकते हैं। इन दोनों में उसने एक एक जगह निक लगाया, इसकी वजह से ये दोनों लीनियर, लीनियर हो गए, ये दोनों के दोनों कन्वर्ट हो गए सर्कुलर से लीनियर फॉर्म में, ये लीनियराइज्ड हो गए। सो इसके बाद में इन दोनों को उन्होंने आपस में जोड़ दिया। देखिए इन, इसका एंड यहां से, इसका एंड यहां से, एक बड़ा मॉलिक्यूल बन गया जिसमें एक पार्ट ये है और एक पार्ट ये है। ये क्या बनाया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। और फिर उसके बाद में उन्होंने वायरल डीएनए और बैक्टीरियल डीएनए का एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल बनाया। सो ये जो जीन स्प्लाइसिंग एक्सपेरिमेंट है पॉल बर्ग का, ये बड़ा पाथ ब्रेकिंग एक्सपेरिमेंट है और पॉल बर्ग को बाद में नोबेल प्राइज मिला। सो, क्योंकि NCERT इसको बता नहीं रही है, तो हम एक इंपॉर्टेंट जो है वेबसाइट पे जा रहे हैं। ये जो वेबसाइट है, ध्यान दीजिए इसको, ये जो वेबसाइट है, this website is actually called as Nobel Prize dot O R G. Paul Berg के बारे में जो इन्होंने यहां पर फैक्ट्स दिए हुए हैं, उनकी लाइफ, ये वर्क देखिए क्या दिया हुआ है। DNA carries organism genomes and also determines their vital processes. और देखिए ट्यूमर वायरस एस वी फोर्टी की बात हो रही है, DNA from a bacterium into the virus DNA, this is what the citation is saying. और फिर वो ये कह रहे हैं कि this type of molecule became known as hybrid DNA और recombinant DNA. So this is this is the credit that the Nobel committee is giving to Paul Berg, and please try to remember the Paul Berg experiment gene splicing of 1971. अब इसके बाद में, इसके बाद में जो पायनियरिंग काम किया, जिसने एक्चुअली एस्टैब्लिश किया रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी को, वो आपकी NCERT मेंशन कर रही है। And very very important scientist, ये जो दो साइंटिस्ट हैं, they are Herbert Boyer and Stanley Cohen. So अगर हम देखें तो let us write the name of these two great scientists. हमने ये कहा, one was Herbert Boyer and the second was Stanley Cohen. And what they did actually, देखिए पॉल बर्ग ने रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल बनाना सिखा दिया, हमको बता दिया कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए किस तरह से बनाया जा सकता है। अब स्टैनले कोहन और हर्बर्ट बोयर ने क्या किया, खास तौर पे हर्बर्ट बोयर ने पहले एक काम यह किया कि उन्होंने एक मेथड डिस्कवर किया जिसकी मदद से इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को आप बैक्टीरियल सेल के अंदर पहुंचा सकते हैं। सो, इसको हम देखेंगे बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन किस तरह से की जाती है, ये हर्बर्ट बॉयर ने किया। ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है इसको अब आप एक हेटेरोलोगस होस्ट के सेल के अंदर पहुंचाने का जो प्रोसेस है उसका डिस्कवरी किसने किया, हर्बर्ट बॉयर ने किया। और फिर इन दोनों साइंटिस्ट ने मिलकर के एक बहुत इंपॉर्टेंट काम यह किया कि ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए हेटेरोलोगस होस्ट में किस तरह से रेप्लिकेट करेगा और किस तरह से उनके प्रोजेनी में जाएगा, ये इन्होंने डेमोन्स्ट्रेट किया। और क्योंकि इनके पायनियरिंग वर्क के बाद में it was possible कि आप रिकॉम्बिनेंट डीएनए को एक हेटेरोलोगस होस्ट सेल में ट्रांसफर कर सके, उसे वहां मेंटेन कर सके, उसे वहां रेप्लिकेट करा सके, क्लोन कर सके, उसके प्रोजेनी में वो इनहेरिट हो जाए। That was the birth of the real process, the real science of recombinant DNA technology. So मुझे उम्मीद है ये जो नुआंस मैंने आपको बताया है, पहला जेनेटिक, पहला जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म आप ये कह सकते हैं कि स्टैनले कोहन और हर्बर्ट बोयर ने बनाया था। इतनी बात समझ में आ गई। देखिए अब मैं एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताता हूं, ध्यान से समझिएगा इसको। तो हमने ये कहा कि हम यहां पर लिख लेते हैं कि जो हर्बर्ट बॉयर है इसने इस तरह के एक मेथड को पहचान लिया था या डिस्कवर कर लिया था कि किस तरह से एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए को किसी और सेल के अंदर पहुंचाया जा सकता है, किस तरह से इसको पहुंचाया जा सकता है, ये सेल कैसे टेकअप करेगा। ये काम हर्बर्ट बॉयर ने किया। अब जो स्टैनले कोहन है, इनका एक, एक प्लास्मिड है, इस प्लास्मिड का नाम है P S C one zero one. So ये जो एस सी शब्द है ये स्टैनले कोहन के इनिशियल्स हैं। पी, जब, जब भी आपके, आपके, आपके एग्जाम में कहीं पर भी, अ, जो स्मॉल पी लिखा हुआ है शुरू में, तो इसका मतलब ये प्लास्मिड को डिनोट कर रहा है। और ये जो प्लास्मिड है, it is a native plasmid of a bacterium which is called as Salmonella typhimurium. So ये इस बैक्टीरियम का एक नेटिव प्लास्मिड है। सो बड़े ध्यान से मेरी बात सुनिए, साल्मोनेला टाइफीम्यूरम इसका नेटिव प्लास्मिड। एससी का मतलब आपको समझ में आ गया, आपको यह समझ में आ गया कि प्लास्मिड कैसे पहचानते हैं। और इसमें एक जीन होती है, that gene is for resistance to tetracycline. So tetracycline जो एंटीबायोटिक है उसके लिए रेजिस्टेंस की जीन इसमें प्रेजेंट है। अब देखिए, पहला काम तो बड़ा आसान था, P S C one zero one लिया और इसको फॉर एग्जांपल ई कोलाई में, ई कोलाई के अंदर भेज दिया। और ये, ये मेथड कौन बता चुका है? हर्बर्ट बॉयर बता चुके हैं। और इसको आपने इसके अंदर पहुंचा दिया और इसका मतलब आपने इस सेल को ट्रांसफॉर्म कर दिया। जब आप इसे एक प्लेट पे कल्चर करेंगे और फिर उसके ऊपर आप टेट्रासाइक्लिन क्या करेंगे, अ, इंट्रोड्यूस करेंगे एंटीबायोटिक, तो वो बैक्टीरियल सेल जिनके अंदर रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रेजेंट होगा वो सर्वाइव कर जाएंगे। आप जानते हैं कि ये जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है, इसकी मदद से जिन बैक्टीरिया में ये प्लास्मिड होगा वो टेट्रासाइक्लिन से नहीं मरेंगे। एक चीज तो इन्होंने ये करी, पहली बात तो आपको ये समझ में आ गई। इसके अलावा फिर इन्होंने एक काम और किया, देखिए बड़े ध्यान से दोबारा, तो हम हर्बर्ट बॉयर और स्टैनले कोहन की बात कर रहे हैं। अब इन्होंने एक काम और ये किया कि मान लीजिए एक प्लास्मिड है और इस प्लास्मिड में टेट्रासाइक्लिन की रेजिस्टेंस जीन है। So there is a gene for tetracycline resistance. Let us take an another example of an another plasmid and let us say कि ये जो प्लास्मिड है इसमें एक और एंटीबायोटिक की रेजिस्टेंस जीन है जिसे हमने कहा कानामाइसिन। सो हमने ये कहा हमारे पास अब दो, दो प्लास्मिड हैं, एक प्लास्मिड में टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन है और एक प्लास्मिड में कानामाइसिन इस एंटीबायोटिक की रेजिस्टेंस जीन है। Now what they did is कि यहां से इसको स्प्लिट किया और इस जीन को आइसोलेट किया कानामाइसिन वाली को।
और उन्होंने क्या किया कि इस जीन को इंट्रोड्यूस कर दिया इस पर्टिकुलर प्लास्मिड में। सो अब, अब ये जो प्लास्मिड आपने बनाया, this is obviously a recombinant plasmid because it has, it is carrying a sequence of, of the genes which are, which are, which are giving resistance to the antibiotic and another antibiotic which is kanamycin. आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इन दोनों मॉलिक्यूल को फिर लीनियराइज्ड करें और दोनों को आपस में जोड़ दें, तो ये दो प्लास्मिड आपस में जुड़ जाएंगे और जो कॉमन प्लास्मिड बनेगा उसमें एक जीन टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की होगी और एक कानामाइसिन की होगी। इसका मतलब ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल है और यहां पर अब आप देख रहे हैं कानामाइसिन रेजिस्टेंस की भी सीक्वेंस है और फिर इसको उन्होंने ई कोलाई में भेज दिया। सो that means देखिए ये ई कोलाई लिया, ये जो ई कोलाई बैक्टीरियम है काफी रिलेटेड है साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम के, और जब ये इसके अंदर इस तरह का, इस तरह का डीएनए, रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल आ गया जिसमें एक टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन थी और दूसरी कानामाइसिन रेजिस्टेंस जीन थी, तो ये कल्चर मीडियम में दोनों एंटीबायोटिक की प्रेजेंस में बच रहा था। सो देखिए ये वो मो-, ये वो ऑर्गेनिज्म है जिसे आपने जेनेटिकली मॉडिफाई किया। सो स्टैनले कोहन और हर्बर्ट बोयर ने रिकॉम्बिनेंट डीएनए को पहुंचाने का तरीका बताया आपको कि हेटेरोलोगस सेल में इसको कैसे पहुंचा सकते हैं, वहां पर इसको रेप्लिकेट या क्लोन कैसे कर सकते हैं, और ये वो पिवटल चीज है जिसको हम बेसिस कहते हैं for the birth of recombinant DNA technology. तो मुझे उम्मीद है ये बात बिल्कुल क्लियर होगी। इसके बाद वो और ज्यादा, अ, अ, हायर एक्सपेरिमेंट्स करने लग गए। उन्होंने एक और प्लास्मिड ले लिया स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया का और उसको फिर ई कोलाई के प्लास्मिड से, अ, के, के अंदर इंसर्ट करी जीन को और फिर उसको ई कोलाई को ट्रांसफॉर्म करके उसके अंदर स्टेफाइलोकोकस जो कि साल्मोनेला की तरह मिलता जुलता नहीं है ई कोलाई के। सो इंटर स्पेसिफिक क्लोनिंग की बात हो रही है यहां पर। सो अगर आप मेरे से एक शब्द पूछें तो मैं आपसे यह कहूंगा कि inter specific cloning, inter specific cloning ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन हम कहेंगे किसका, अ, स्टैनले कोहन और हर्बर्ट बॉयर का। तो मुझे उम्मीद है कि काफी बच्चे इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर जो पैराग्राफ है उसको लेकर के NCERT की लैंग्वेज को लेके काफी परेशान होते हैं। अब आपको समझ में आ गया कि ये इंटर स्पेसिफिक क्लोनिंग, इसका तरीका कोहन और बॉयर ने बताया। और देखिए दोनों एक कॉफी शॉप में किसी कॉन्फ्रेंस में मिले और जब वो कुछ खा पी रहे थे तब उन्होंने डिस्कस किया। दोनों अलग-अलग काम कर रहे थे अलग-अलग शहरों में और दोनों ने वहां डिस्कस किया। दोनों के रास्ते में कुछ रोड ब्लॉक्स आ रहे थे, फिर उन्होंने देखा कि हम एक दूसरे के साथ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। कोहन जो है वो प्लास्मिड भेजते थे और बॉयर जो है उसको मैनिपुलेट करके वापस भेजते थे और इन दोनों के कोलैबोरेशन की वजह से ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है ये एस्टैब्लिश हो गई। इसके बाद इन्होंने एक और काम किया, एक टोड है Xenopus laevis, so there is a toad Xenopus laevis, इसके डीएनए को इन्होंने प्लास्मिड में इंट्रोड्यूस करके इसको क्लोन कर दिया बैक्टीरियल सेल के अंदर। अब आप देखिए कितना इंटर स्पेसिफिक क्लोनिंग हो रही है। ये स्पेसिफिक कंट्रीब्यूशन है किसकी, आ, किसकी, Stanley Cohen and Herbert Boyer की। इसीलिए please try to understand the difference between Paul Berg experiment and the Stanley Cohen and Herbert Boyer experiment. इसीलिए ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे, मैंने आपको वो रेफरेंस दिया जो Nobel prize dot O R G site का, उनका साइटेशन आपने पढ़ा, और गिलबर्ट के साथ में और फ्रेड सेंगर के साथ में 1980 में पॉल बर्ग ने नोबेल प्राइज शेयर किया केमिस्ट्री में। So this is a very very interesting thing, very very interesting thing. So this is, this is a Nobel Prize, this is a Nobel Prize in 1980. So देखिए Nobel Prize in Chemistry 1980, Paul Berg, and you can read this citation. They are also saying that you can cite this, this particular section, and this is what a student must understand. So अब अगर हम एक बार और देखें कि आपकी NCERT में हमने 11.1 सेक्शन अब जो है वो कंप्लीट कर लिया है। So let me open this, this particular thing. So हमने ये वाला काम खत्म कर दिया है। देखिए बहुत ध्यान से, हमने यहां पर do you know, ये देखिए, let us now focus on the first instance of the construction of this plasmid. ये जो एक्सपेरिमेंट है मैंने अब आपको बहुत ढंग से, अ, क्या किया है, एक्सप्लेन किया है, और फिर अब आपको ये पता चला कि अब हम इसको किस तरह से करेंगे। इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट्स को रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रोसीजर में किया क्या जाता है। आप आइडेंटिफाई करते हैं उस डीएनए को जिसे आपने क्लोन करना है, उसको आप सेपरेट या आइसोलेट करते हैं, उसके बाद में इसको एक सूटेबल वेक्टर की मदद से होस्ट सेल के अंदर पहुंचाते हैं, और फिर होस्ट सेल के अंदर उसको मेंटेन किया जाता है, और मेंटेन करने के बाद में उसके प्रोजेनी में वो पास होता चला जाए। इस तरह से आपको प्रोडक्ट्स मिलते हैं। This finishes this particular section, and now please understand this, read your NCERT absolutely, absolutely with diligence and as much, as much attention as possible. आपको एक एक लाइन समझ में आएगी, and when we come back we will further continue the discussion on this particular chapter. Thank you so much.